दोस्तों, स्टॉक मार्केट के अंदर स्टॉक का जो प्राइस होता है, किसी भी कंपनी का जो स्टॉक होता है उसका जो प्राइस होता है वो डिपेंड करता है डिमांड और सप्लाई के ऊपर। जिस स्टॉक की डिमांड बहुत ज्यादा है उसको खरीदने वाले लोग मार्केट में बहुत ज्यादा है, उस स्टॉक का प्राइस उतना ही ज्यादा वो ऊपर चला जाता है और तब शेयर मार्केट उस स्टॉक के ऊपर लगा देता है upper circuit, यानी कि अब उस स्टॉक को कोई खरीद नहीं सकता, उसका प्राइस और ज्यादा ऊपर नहीं जा सकता। ठीक यही हो रहा है दोस्तों Paytm के स्टॉक के साथ लगातार तीसरे दिन तक, जब उसका स्टॉक का प्राइस पांच परसेंट ऊपर गया और उसका प्राइस इतना ज्यादा बढ़ गया कि शेयर मार्केट को उसके ऊपर upper circuit लगाना पड़ा। लेकिन ऐसा हो क्यों रहा है? अभी कुछ दिन पहले तो हम ये सुन रहे थे कि पेटीएम जो है कंपनी वो बर्बाद होने वाली है, उसका स्टॉक का प्राइस बहुत ज्यादा बुरी तरीके से नीचे जा रहा है। फिर अचानक ऐसा क्या हुआ कि Paytm का स्टॉक इतना ज्यादा बढ़ने लगा लगातार तीन दिन तक, उस पर upper circuit लगता गया लगता गया लगता गया। वेल, इसके तीन बड़े रीजन है जो जल्दी से मैं आपको बता देता हूं। पहला रीजन, RBI की deadline जो कि एक्सटेंड होके उनतीस फरवरी से हो गई है पंद्रह मार्च तक, यानी कि पेटीएम बैंक्स की जो सर्विसेज होती है जैसे पेटीएम वॉलेट, पेटीएम फास्टैग, ये सब आप लोग पंद्रह मार्च तक इस्तेमाल कर सकते हैं। जो भी आपका पैसा पेटीएम वॉलेट में फंसा फंसा हुआ है उसको आप पंद्रह मार्च तक जो है निकाल सकते हैं। बाकी इसमें दोस्तों और कोई चेंज नहीं आया है। पेटीएम का क्यूआर कोड, पेटीएम का यूपीआई सब कुछ चलेगा लेकिन पंद्रह मार्च के बाद। लेकिन जो पेटीएम बैंक और फास्टैग जैसी सर्विसेज हैं जो कि पेटीएम वॉलेट से जुड़ी हुई हैं, ये सारी की सारी चीजें नहीं चलेंगी पंद्रह मार्च के बाद। आप कोई नया डिपॉजिट उसके अंदर नहीं कर सकते पंद्रह मार्च के बाद। दूसरा बड़ा रीजन, पेटीएम और एक्सिस बैंक का टाई अप। अब क्योंकि पेटीएम को अपनी बाकी की सर्विसेज तो चलानी है, आप पेटीएम का क्यूआर कोड, उसका साउंड बॉक्स जो आपने दुकानों पे लगा हुआ देखा होगा जिसमें से आवाज आती है कि आपकी पेमेंट जो है रिसीव हो चुकी है जब भी आप किसी दुकान पर जाके पेमेंट करते हो, और उसके अलावा पेटीएम की यूपीआई वगैरह, ये सारी की सारी चीजें तो दोस्तों पेटीएम को चलानी ही है। तो इस वजह से दोस्तों उनको जरूरत पड़ी कि एक बैंक की, क्योंकि अपना उनका खुद का जो बैंक है पेटीएम बैंक, उसका लाइसेंस तो RBI ने नलीफाई कर दिया है, इनवैलिड कर दिया है जैसे कि हम सब जानते हैं। तो इसीलिए उनका जो है अभी रिसेंटली टाई अप हुआ है एक्सिस बैंक के साथ। ये हो गया दूसरा रीजन। और तीसरा रीजन जिसकी वजह से लगातार पेटीएम के स्टॉक में तीन दिन तक upper circuit आया है, वो है बर्नस्टाइन इन्वेस्टमेंट की रिपोर्ट। बर्नस्टाइन इन्वेस्टमेंट जो कि एक इन्वेस्टमेंट एजेंसी है, उसने पेटीएम के स्टॉक को आउट परफॉर्म की रेटिंग दी है और कहा है कि स्टॉक अभी आगे जाके बहुत अच्छा परफॉर्म करेगा। लेकिन दोस्तों अगर आप पेटीएम में इन्वेस्टर हैं तो आपके लिए दोस्तों रिकमेंडेशन यही है कि पेटीएम के स्टॉक पे अभी ज्यादा भरोसा मत करिए। उसको अगर आपको खरीदना ही है तो कुछ ऐसे पैसे से खरीदिए जो पैसा आप खोने को तैयार हैं, डुबाने को तैयार हैं, क्योंकि दोस्तों पेटीएम का स्टॉक अभी भी बहुत ज्यादा सेंसिटिव है और कोई भी छोटी सी भी नेगेटिव न्यूज उसका स्टॉक को और ज्यादा तोड़ सकती है। दोस्तों मैं कोई स्टॉक मार्केट का इतना ज्यादा बड़ा कोई ज्ञानी तो नहीं हूं, लेकिन ये बात मैं अच्छी तरह जानता हूं कि स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट के अंदर सबसे पहली जो स्ट्रेटजी होती है वो यही होती है कि सारे अंडे एक ही टोकरी में आपको नहीं डालने होते, यानी कि अपना सारा इन्वेस्टमेंट एक ही जगह आपको नहीं करनी होती। बाकी पेटीएम और RBI के इस पूरे मसले के ऊपर आप लोगों की क्या राय है मुझे जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए। वीडियो को दोस्तों जल्दी से लाइक करिए अगर आपको इन्फॉर्मेशन पसंद आई और चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि इसी तरह का इन्फॉर्मेटिव कंटेंट आपको इस चैनल पे अक्सर मिलता रहता है। मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए stay safe and keep learning.